बच्चे कितने हैं Students?
2038।
2038 है।
जी
कैसे पढ़ाते हैं 12 लोग मिलके उतने लोगों कि सारे सरकारी स्कूल्स एक जैसे नहीं होते हैं, मतलब सारी चीजें कह सकते हैं यहाँ पर है। मंत्री जी के कोई खास आदमी है या फिर और विद्यालय में क्यों नहीं होता है?
हाँ, नहीं कोई खास झारखंड सरकार नहीं, modi
ऐसा नहीं कि modi जी आपको देते होंगे अलग से। बहुत सारी किताबें रखी हुई हैं, आप देख सकते हैं जी, सजाना बाकी है।
ये सजाना बाकी है सर।
तो क्या पैसे कहीं गायब हो जाते हैं, पता नहीं चल पाता है। टेबल टूटा हुआ होता है, बेंच टूटा हुआ होता है, दीवारें जो है गिर रही होती हैं। झारखंड के जो है महान शिक्षक गण जरा देख लीजिए। अभी मैं राजकीय +2 उच्च विद्यालय मनिका लातेहार के स्कूल के सामने खड़ा हूँ और ये गेट है। और अभी जो है टाइम कितना बज रहा है मैं आपको बताता हूँ। टाइम हो रहा है आपका 8:13। ये स्कूल जो है खुल गया है और यहाँ पर शिक्षक और शिक्षिका भी दिख रहे हैं। तो अंदर चलते हैं और स्कूल की स्थिति बहुत अच्छी लग रही है। स्कूल की कंडीशन को देख लीजिए, स्कूल का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में, आप देख सकते हैं। ऐसा सरकारी स्कूल जल्दी देखने को नहीं मिलता है। सर हैं, सर से बात करते हैं। गुड मॉर्निंग सर, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम मृगेंद्र नारायण सिंह हुआ।
अच्छा सिंह साहब, ये बताइए कि ये 9 to 12 है स्कूल, कितने शिक्षक हैं आप लोग यहाँ पर?
हाँ, 9 to 12 है। यहाँ पर हम लोग, हमें लेकर के हम प्राचार्य हुए यहाँ के।
जी।
हम लोग 9 जो है परमानेंट teacher हैं और 3 हमारे वोकेशनल teacher हैं, total 12 teacher हैं।
अच्छा, परमानेंट teacher, अच्छा वोकेशनल teacher, 12 शिक्षक है टोटल। अच्छा, बच्चे कितने हैं Students?
2038।
2038 है।
जी
तो कैसे पढ़ाते हैं 12 लोग मिलके उतने लोगों को?
पढ़ा रहे हैं उसको जो है हम लोग तो कर ही रहे हैं प्रयास जो है।
एक क्लासरूम में कितने बच्चे बैठते हैं?
एक क्लासरूम में हमारे पास 21 बेंच लगा होता है।
63 बच्चे बैठते हैं, लेकिन अनुपात तो 1:35 और 1:40 का है, तो फिर कैसे पढ़ा लेते हैं?
हाँ, अनुपात तो है, फिर भी प्रयास कर रहे हैं। हाँ, जितना भी बनता है हम लोग के पास प्रयास कर रहे हैं, अच्छा प्रयास कर रहे हैं।
प्रयास कर रहे हैं बच्चे। अच्छा, जितना जी। तो कब तक आ जाएंगे बच्चे यहाँ पर अभी?
बच्चे तो पहुंच रहे हैं, बच्चे गांव से आते हैं ना, तो बच्चे गांव से आएंगे।
अच्छा, गांव से आते हैं।
आज प्रैक्टिकल भी हमारे विद्यालय में है ना, प्रायोगिक परीक्षा है, तो उसके चलते बच्चे आज तैयारी से आएंगे।
अच्छा, प्रैक्टिकल स्टार्ट हो गया आज से जी। अच्छा, ये बताइए कि जो स्कूल का कंडीशन जो है, मैं ग्राउंड रिपोर्टिंग बहुत दिखाता हूँ स्कूलों का, सरकारी स्कूलों का, ऐसा हमें कंडीशन दिखता नहीं है जल्दी।
जी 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 जी
एक बार कैमरा दिखाइए पूरे अच्छे से, और उसके साथ आप देखिए यहाँ पर
जी ये हमारी बागवानी है, हम लोग लगे हुए हैं।
बागवानी अच्छे से किया हुआ है।
हाँ,
तो ये हमेशा से ऐसी रहता है या कि अभी हुआ है ये सब?
नहीं नहीं, हम लोग बराबर जब से हम प्रभार में हम लोग हैं, पहले भी था, अच्छा था कंडीशन विद्यालय का।
आप कब से प्रभार में हैं? आप कब से प्रभार में हैं यहाँ से?
हम तो यहाँ जुलाई से प्रभार में हैं। जी जी सर।
जुलाई इसी साल। तो इसके बाद जब आए हैं ये आपने सब कुछ करवाया, डेंटिंग पेंटिंग?
और हाँ, ये सब हम लोग जो है करा रहे हैं, बहुत सारा कार्य इसमें चल रहा है धीरे धीरे, सारा चीज़ को हम लोग ठीक कर रहे हैं।
अच्छा, यहाँ पर शौचालय है और पीने के लिए
शौचालय है, पीने के लिए पानी भी आरओ लग रहा है।
आरओ लग रहा है जी।
हाँ, आरओ 1000 लीटर का मेरा आरओ लग रहा है ऊपर में, मोटर भी मेरे पास है सारा।
जी, एक मिनट देखिए, इस स्कूल के इंफ्रास्ट्रक्चर को देख के कहा जा सकता है कि सारे सरकारी स्कूल्स एक जैसे नहीं होते हैं। आप देखिए इतना अच्छा बनाया हुआ है, आप देख लीजिए इधर एक बार बागवानी किया हो गया, इसका फर्श देख लीजिए बहुत अच्छे से एकदम बनाया हुआ है। और आप देख लीजिए उसका आप दरवाजे को देखिए पेंट किया हुआ है, मतलब एक एक चीज़ बहुत ही अच्छे से किया हुआ है। और सर से मैं बात कर रहा था, यहाँ पर प्रधानाध्यापक है यहाँ के, देखिए बहुत अच्छी चीज़ है अभी, क्योंकि आज प्रैक्टिकल है 9th to 12th, क्योंकि 10वीं क्लास का एग्जाम होने वाला है अभी 24 मार्च से और 12वीं क्लास का, तो इस वजह से प्रैक्टिकल स्टार्ट हो गया है। अभी बच्चे आए नहीं है, बच्चे को तो आ जाना चाहिए था, 8:16 हो गया, क्योंकि दूर से बच्चे यहाँ पर आते हैं, इस वजह से भी नहीं आए होंगे।
बच्चे पहुंच ही रहेंगे, कुछ बच्चे आ भी गए हैं।
एक बार हमको शौचालय दिखाइए ना सर यहाँ का। अब आपको शौचालय दिखाते हैं यहाँ का हम, और एक बार हमको क्लासरूम भी दिखाइएगा सर। स्कूल का जो कंडीशन है बहुत ही अच्छा है, आप देख सकते हैं। ये देखिए अंदर में भी देखिए पूरा भवन बना हुआ है, विज्ञान प्रयोगशाला है, मतलब सारी चीजें कह सकते हैं यहाँ पर है जी।
अभी तो बहुत काम हम करवा रहे हैं, अभी करवा रहे हैं, बहुत चीज़ सेटअप होना बाकी है मेरे यहाँ
अच्छा, आप करवा रहे हैं। अच्छा सर, समस्या क्या है ना सर, मैं जाता हूँ ना, स्कूल की कंडीशन बहुत जी
जी। ये मेरा कंप्यूटर रूम है, ये कला कक्ष है, ये इसमें सारा सामान रखा हुआ है। ये आपका खेल का सामान उसमें रहता है, खेल कक्ष हमारा है।
समस्या क्या है ना कि सर,
यहाँ भी बच्चों को हाथ धोने के लिए लगा हुआ, बाहर भी लगा हुआ है, मोटर भी ऑलरेडी मेरा काम करता है।
अच्छा
ये
स्कूल का कंडीशन ना ज़्यादातर बहुत ख़राब होता है झारखंड में,
होता है, लेकिन प्रयास करने से ठीक हो जाएगा, ऐसा नहीं है।
तो प्रयास तो देखिए सर, सरकार तो पैसे देती है, पर प्रयास तो शिक्षक कर सकते हैं ना सर।
जी जी।
ये देखिए यहाँ का शौचालय है, सब कुछ है, मतलब आप देखिए एकदम यहाँ पर डायरेक्ट जो है नल जल योजना के तहत
साबुन उबुन सब सारा
नल से पानी आता है,
नल से पानी आता है, शौचालय देख लीजिए, मतलब सब कुछ अच्छा कह सकते हैं।
मोटर भी यहाँ लगा हुआ है हम लोग का।
यहाँ पर कमियां मैं ज़बरदस्ती तो निकाल नहीं सकता हूँ, तो सब कुछ अच्छा है। और ये देख लीजिए एक बार, देख लीजिए एक बार वहाँ पर जलमीनार भी लगा हुआ है। और एक बार कैमरा जो ना अच्छे से घुमाइए पूरा वाइट शॉट में और दिखाइए लोगों को कि देखिए समस्या क्या है कि शिक्षक लोग हमारे ऊपर भड़क जाते हैं कि आप आकर सच्चाई दिखाते हैं। तो सर मैं ये कहना चाहता हूं कि सच्चाई दिखाना पड़ेगा तभी जाके कुछ होगा, क्योंकि शिक्षा व्यवस्था में सुधार करना है तो सबसे पहले शिक्षक को बदलना पड़ेगा। मतलब शिक्षक जो है उनको अपनी सोच को बदलना पड़ेगा, क्योंकि ये देखिए ये भी सरकारी स्कूल है 9 to 12, देखिए कितना अच्छे कंडीशन में है।
विद्यालय भी पूरा उसको भी दिखा दीजिए उधर, सोलर से है, सोलर से पूरा विद्यालय है मेरा।
अच्छा
बिजली अगर आती है तो वो भी ठीक, बिजली कट जाएगी तो सोलर पैनल मेरा लगा हुआ।
जी, अच्छा आपके विद्यालय में ये सब क्यों है? बाकी आप क्या मंत्री जी के कोई खास आदमी है या फिर और विद्यालय में क्यों नहीं होता है?
हाँ, नहीं कोई खास नहीं है।
तो और विद्यालय में क्यों नहीं होता है सर?
और विद्यालय में इसलिए नहीं होता, जैसे ये विद्यालय जो हमारा है, हम लोग लगातार प्रयास किए और कई जो फंड आते हैं वहाँ तक हम लोग गए, प्रयास किए हम लोग।
जी आप प्रयास किए तभी ना हुआ, तो मतलब सारे स्कूलों के जो प्रधानाध्यापक शिक्षक के प्रयास करेंगे तो हो जाएगा, होगा ना सर?
और इस जी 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 हाँ होगा जी।
होगा ना? आप विश्वास नहीं कीजिएगा, कभी समय मिलेगा तो देखिएगा, शौचालय नहीं होता है, पीने के लिए पानी नहीं होता है, टूटा हुआ बेंच होता है, भवन ऐसा होता है कि मतलब गिर जाए अगर हवा चले तो।
हाँ सर, बहुत
जर्जर होता है।
आखिर यहाँ पर अच्छा है और जगह 99% जगह पर खराब क्यों होता है? पैसा तो वहीं से आता होगा, सरकार देती होगी, झारखंड सरकार आपको, ऐसा नहीं कि modi जी आपको देते होंगे अलग से, है ना?
झारखंड सरकार नहीं, modi जी नहीं देते हैं, झारखंड सरकार से ही पैसा मिलती है यहाँ।
मिलती है।
हाँ, लेकिन हम लोग का ये प्रयास है कि कोई भी जब राज्य से फंड आया या केंद्र का भी अगर फंड आया, आता है कभी कभी नीति आयोग का, तो हम लोग लिख करके बराबर यहाँ देते रहते हैं, ब्लॉक में भी देते हैं कि अगर मान लीजिए पैसा आ रहा है तो इस विद्यालय को भी कुछ पैसा मिलना चाहिए आपके द्वारा, ताकि कुछ काम होना चाहिए, सोख्ता बने या जो भी बने, कल ही दीजिए।
जी जी जी।
मैंने हम लोग लगातार प्रयास करते हैं और उसका फ़ायदा मिल रहा है हम लोगों को।
आप जैसे सर एक बेसिक, जैसे यहाँ पर +2 उच्च विद्यालय है, तो इस एक स्कूल में क्या क्या होना चाहिए, बेसिक चीज़ें बताइए।
एक स्कूल जो है उसमें है कि पहला तो है कि वहाँ का जो इंफ्रास्ट्रक्चर हो अच्छा हो, या तो लुक अच्छा हो, यानी गेट से लेकर के फूल पत्ती हो, प्रचार कक्ष हो, शिक्षक सदन हो, प्रतीक्षालय हो, इसके बाद क्लासरूम हो, सब वेल मेंटेन हो, इसके बाद पानी पीने की उचित व्यवस्था हो, शौचालय की उचित व्यवस्था हो बच्चों के लिए।
अच्छा होना चाहिए। जी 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 जी
अच्छा, घेराबंदी हो तो और उत्तम है, घेराबंदी नहीं था, मैंने पीछे से हम लोगों ने घेरा, हाँ ये पीछे से नहीं था, ये भी हुआ।
जी। घेराबंदी तो ज़रूरी है, चाहिए ही चाहिए।
खेल का मैदान हो, खेल का सामान भी हो, अगर खेल शिक्षक नहीं है तो दूसरे शिक्षक उसको दिखाएं।
जी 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 जी
कंप्यूटर का ज़माना है तो कंप्यूटर का भी लैब जरूरी है।
होना चाहिए। जी।
पुस्तकालय अच्छा हो वहाँ का। इसके बाद जो है लैब,
आपके यहाँ मुझे लग रहा है कि क्लासरूम भी मतलब अवेलेबल है एकदम पूरा, है ना?
क्लासरूम उतने नहीं हैं जितने बच्चे हैं, लेकिन फिर भी जो भी मेरे पास संसाधन हैं, अब क्लासरूम बनने में तो समय, हम लोग उसके लिए भी हम लिख करके दिए हुए हैं कि हमें और कमरों की आवश्यकता है, लेकिन जितना मैं वर्तमान मेरे पास जितना कमरा है सबको मैंने वेल मेंटेन करके सब में जो है वायरिंग वगैरह जहाँ भी नहीं था तो करा करके उसको ठीक किए हुए हैं।
अच्छा, कम है क्लासरूम। जी जी जी।
अभी मैट्रिक का एग्जाम भी सेंटर है, तो यहाँ पर और भी एग्जाम है, 13 तारीख को भी एग्जाम है एकलव्य विद्यालय का।
अच्छा, सेंटर यहाँ पर आएगा किसी? अच्छा अच्छा अच्छा,
हम लोग JPSC का भी एग्जाम कराए थे इसके पहले, तो उसके देखते हुए हम लोग सारा चीज़ को मेंटेन कर रहे हैं ताकि अच्छा हो विद्यालय।
एक मिनट। देखिए, समस्या ये है कि जो शिक्षक होते हैं उन्हीं के प्रयास से एक अच्छा स्कूल बन सकता है, क्योंकि सरकार जो है आपको फंड देती है, अगर देती नहीं है तो आपको फंड निकालना पड़ेगा, क्योंकि जब तक आप एक अच्छा सोच नहीं बनाएंगे तब तक एक अच्छा स्कूल नहीं बनेगा, वह स्कूल डेवलप नहीं होगा। प्राइवेट स्कूल में जाने का सबसे मकसद ये होता है कि वहाँ का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ही अच्छा होता है और शिक्षक अनुपात के हिसाब से पढ़ाते हैं। कंप्यूटर का ज़माना है, कंप्यूटर लैब होता है, ये सारी चीज़ें होती हैं, लेकिन एक सरकारी स्कूल में ये सारी चीज़ें नहीं हो पाती हैं, इस वजह से लोग प्राइवेट में चले जाते हैं और सरकार बराबर पैसे खर्च कर रही है। अभी एक रिपोर्ट आया था, उसमें कहा गया था कि 22,000 रुपये एक बच्चे पे सरकार खर्च कर रही है, तो 22,000 कहाँ खर्च हो रही है मुझे तो पता नहीं चल रहा है। तो आप लोग जरा हमें बताइए कमेंट करके कि 22,000 रुपये खर्च करने का क्या मतलब है जब सरकारी स्कूलों की स्थिति ऐसी। हाँ, अगर ऐसे स्कूल है तो चलेगा, 22,000 की जगह पे 25,000 भी खर्चा कीजिए चलेगा, क्योंकि स्कूल का इंफ्रास्ट्रक्चर देख लीजिए कितना अच्छा है। आगे चलिए सर।
पुस्तकालय भी दिखा दीजिए जी। देखिए, जिनके जिनके यहाँ सब कुछ होता है वो खुद कहते हैं कि देख लीजिए, और जिनके यहाँ नहीं होगा वो हम लोग को भगाने पे पड़े रहते हैं।
सेटअप हो रहा है, पूरा सेट नहीं है,
समस्या क्या है ना सर कि देखिए जो भी है दिखाना चाहिए लोगों को। ये देखिए यहाँ का पुस्तकालय है, देख लीजिए अभी अभी चालू हो रहा है और यहाँ पर देखिए बहुत सारी किताबें रखी हुई हैं, आप देख सकते हैं जी, सजाना बाकी है।
अभी सजाना बाकी है।
तो ये बहुत ज़रूरी है क्योंकि अगर हायर Education के लिए अगर मान के चलिए बाहर जाता है तो बेसिक जो बुनियादी चीज़ है लोगों को मालूम होना चाहिए। देख लीजिए सब कुछ है यहाँ पर। देखिए पंख जूनियर, ये कक्षा 1 से 8 के लिए है ना सर?
ये मासिक पत्रिका सरकार की पत्रिका है बच्चों के लिए, दे सकते हैं, अक्टूबर का है, दे सकते हैं।
ये क्या है? अच्छा पत्रिका है, एक हमें मिल सकता है क्या? बिल्कुल दे दीजिए, हम लोग भी पढ़ेंगे। बिल्कुल सर। ये देखिए एक पत्रिका हम यहाँ से लेकर जा रहे हैं पढ़ने के लिए, बहुत ही अच्छा है। मतलब इतना घूमे हैं हम हाई स्कूल में भी गए हैं, 12th school में भी गए हैं, लेकिन हमें कहीं भी ना पुस्तकालय दिखा, ना कंप्यूटर लैब दिखा, ना कहीं विज्ञान प्रयोगशाला दिखा। तो आखिर क्यों नहीं होता है? इस स्कूल में सब कुछ है, सरकार सबको बराबर पैसे देती है, तो क्या पैसे कहीं गायब हो जाते हैं? पता नहीं चल पाता है। क्या समस्या है सर कि और स्कूलों में ये सब नहीं होता है?
ये समस्या ये है कि फंड का भी एक मामला है, उतना फंड नहीं आ पाता है हर जगह, और नहीं आ पाता है कि अब ऊपर से जो है उतना पैसा रिलीज हो और उसके अनुसार यहाँ रिलीज होने का वैसा नहीं है, कुछ ऐसे कुछ
तो अच्छा फंड का मामला सर क्यों नहीं आ पाता है? आपके यहाँ क्यों रिलीज हो जाता है ऊपर से? क्योंकि आपके यहाँ बोल रहे हैं कि फंड हमारे यहाँ आता है, तो फिर उधर उनके यहाँ भी फंड आता होगा।
फंड जैसे देखिए आता तो हर जगह है, लेकिन कुछ स्कूल जो होते हैं वहाँ जैसे प्रयास अगर लगातार जैसे लोग करते रहते हैं तो वहाँ पर जैसे बहुत सारा जो आ रहा है स्कीम वगैरह तो उस विद्यालय को मिल जाता है और विद्यालय उसमें काम प्रयास, हाँ नहीं, वहाँ के teacher ही करते हैं, teacher ही करते हैं, teacher करते रहते हैं प्रयास, और teacher करते हैं तो वो बेहतर बनता है स्कूल जो है।
जी जी। तो प्रयास कौन करेगा? बच्चे तो करेंगे नहीं, शिक्षक ही करेंगे ना। तो अभी सारा प्रयास शिक्षक को करना है,
हाँ, प्रयास तो शिक्षक को ही करना है जो है।
करना है ना, क्योंकि अभी जगन्नाथ महतो जी यहाँ के शिक्षा मंत्री हैं और मुख्यमंत्री hemant soren जी हैं, वो तो डायरेक्ट आएंगे नहीं आपके स्कूल में, उनके पास समय कितना है, करना पड़ेगा ना
नहीं, वो तो नहीं आएंगे, प्रयास तो हम ही लोग को करना पड़ता है। हाँ, और सभी विद्यालय प्रयास करते रहते हैं, वहाँ के भी लोग जो हैं, लेकिन हाँ वो हाँ दिखे
सर। करते रहते हैं तो फिर वो दिखता क्यों नहीं है प्रयास? समस्या ये है। आप आए हैं ना, मैं जाता हूँ, मैं इसलिए कर रहा हूँ, मैं ग्राउंड धरातल पे मैं जाता हूँ, मैं रोज 5-7 स्कूल में जाता हूँ, मैं देखता हूँ। कहीं कहीं पे तो मास्टर गुस्सा जाते हैं, बोलते मत दिखाइए, बंद कीजिए कैमरा। अब दिखाएंगे क्यों नहीं भाई?
नहीं, गुस्साना नहीं है, जब हम लोग प्रयास कर रहे हैं और बेहतर प्रयास कर रहे हैं तो
आपके देख, आपने यहाँ पर सब कुछ बनाया है इसलिए मुझे दिखाया है, यहाँ पर दिखाया ना,
हाँ, हमने तो सारा क्लास, हम लोग तो बहुत मेहनत कर रहे हैं और मेहनत का नतीजा भी है, मिल रहा है।
तो ये मेहनत आपका दिख रहा है ना सर यहाँ पर। अब मेहनत पूरा झारखंड देखेगा, ये आपका झारखंड का पूरा देश देखेगा कि भाई लातेहार में किस स्कूल है, 9 to 12 वहां पर सारी चीजें हैं
हाँ, जो हम लोग के पास संसाधन है उसमें अच्छा प्रयास कर रहे हैं।
जी। देख लीजिए बहुत ही अच्छे से यहाँ पर बनाया हुआ है। इसका फर्श भी एक बार दिखा दीजिए, मतलब आपको ऐसा नहीं दिखने को मिलेगा, ये सब प्राइवेट स्कूल में होता है, लेकिन यहाँ पर सारी चीजें हैं। बेंच देख लीजिए जरा, ये देखिए, ये किसके प्रयास से हुआ है? ये यहाँ के शिक्षक के प्रयास से हुआ है।
तो मेरा कहने का तात्पर्य यह है कि और स्कूलों में ऐसा क्यों नहीं होता है? टेबल टूटा हुआ होता है, बेंच टूटा हुआ होता है, दीवारें जो है गिर रही होती हैं, पंखा चलता नहीं है, लाइट जलती नहीं है, तो आखिर क्यों नहीं होता है? मेरा सवाल है लोगों से।
डीसी महोदय का भी बहुत अच्छा प्रयास रहा है, जो भी हमारे अधिकारीगण हैं उनका भी भरपूर सहयोग हम लोग को मिल रहा है और उस सहयोग से हम लोग इस विद्यालय को आगे बढ़ा रहे हैं।
योगदान उनका है जी। देखिए, सहयोग तब मिलेगा जब आप आगे बढ़ के बात करेंगे,
जी, हम लोग भी एक्टिव हैं और जो भी उनके द्वारा मार्गदर्शन हम लोग को मिलता है तो उसके अनुसार हम त्वरित काम करते हैं।
क्योंकि जब शिक्षक ही आगे बढ़ के बात नहीं करेंगे कि हमारे स्कूल में ये सारी चीज़ें, इन सब चीज़ों की प्रॉब्लम है, समस्या है, तो फिर कैसे बात होगी? क्योंकि अब जब तक बात को आगे नहीं रखा जाएगा कुछ हो नहीं सकता है। प्राइवेट स्कूल इससे अच्छा नहीं होता है, खास करके ऐसे छोटे छोटे जिलों में, जैसे लातेहार हो गया आपका, पलामू हो गया, गढ़वा हो गया।
ये हो गया कार्यालय है, ये ऑफिस हो गया।
ये देखिए कार्यालय है यहाँ पर, ये ऑफिस है, देखिए, देख लीजिए ऑफिस देख लीजिए जरा, देखिए झारखंड के जो है महान शिक्षक गण जरा देख लीजिए। और कमेंट में जो गरियाते हैं, गरियाना बंद कीजिए और खुद पे काम कीजिए और प्रयास कीजिएगा तो सब कुछ सही हो सकता है और बच्चे का भविष्य भी सुधर सकता है। लेकिन आप प्रयास नहीं करते हैं। जरा देख लीजिए, ये भी सरकारी स्कूल का कंडीशन है, जरा देखिए कितना अच्छा कंडीशन है। बाहर आइए। तो आपको हमने यहाँ का दिखाया है, ये राजकीयकृत +2 उच्च विद्यालय मनिका लातेहार जिला में है और बहुत ही अच्छे कंडीशन में है, मतलब इसको एक ग्रेड का स्कूल कह सकते हैं आप। तो बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए BhawkalTV news. मैं हूं लातेहार जिले के मनिका एरिया से समर। जय हिंद।